Hello student, I am Kamla Thakur from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan Darbhanga. In this video I will be teaching you class second subject Sanskrit part fourth. Chapter's name is Vachananam Jnanam. हाँ तो बच्चों, पिछले वीडियो में मैंने आपको स्त्रीलिंग शब्द अगर एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में रहे तो किस शब्द का यूज होगा इसके बारे में बताई थी। आज मैं आपको नपुंसक लिंग शब्द अगर एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में रहे तो किस शब्द का यूज होगा उसके बारे में बताती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पुस्तक का पिक्चर दिया हुआ है और ये एक वचन में है, तो आपसे पूछ रहा है एतत् किम अस्ति, यह क्या है? तो इसका आंसर होगा एतत् पुस्तकम अस्ति, यह पुस्तक है। नेक्स्ट है गेंद का पिक्चर और यह भी एक वचन नपुंसक लिंग में है, तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है एतत् किम अस्ति, यह क्या है? तो इसका आंसर होगा एतत् कंदुकम अस्ति, यह गेंद है। Now next है द्विवचनम, तो इसमें दो पहिया का पिक्चर दिया हुआ है और आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है एते के स्तः, ये दो क्या है? तो इसका आंसर होगा एते चक्रे स्तः, ये दो पहिए हैं। Now next में है घर का पिक्चर और आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है एते के स्तः, ये दो क्या है? तो इसका आंसर है एते गृहे स्तः, ये दो घर हैं। Now last में है बहुवचनम, तो इसमें सबसे पहले तीन पत्ते का पिक्चर दिया हुआ है और आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है एतानी कानी संति, ये सब क्या है? तो इसका आंसर होगा एतानी पर्णानि संति, ये सब पत्ते हैं। नेक्स्ट में है तीन कमल का पिक्चर और आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है एतानी कानी संति, ये सब क्या है? तो इसका आंसर होगा एतानी कमलानी संति, ये सब कमल हैं। तो बच्चों इसमें आपने ये जाना कि नपुंसक लिंग एक वचन में एतत् और अस्ति का यूज होता है और नपुंसक लिंग द्विवचन में एते और स्तः का यूज होता है और नपुंसक लिंग बहुवचन में एतानी और संति का यूज होता है। हाँ तो बच्चों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।